दोईवाला के जोली ग्रांड का दहदुन हवाई अड़ा अपनाई रूप में बन कर तयार है और बहुत चल तमांग खूबियों को समेटने वाली है आदुनिक टर्मिनल बिल्डिंग एरपोर्ट अथॉर्टी के हैंड ओबर होने जा रही है एपोर्ट के टमिनल बिल्डिंग को तयार कर रही कंस्रक्शन कंपनी अहलुवालिया लिमिटेट के प्रजेक्ट इंचार्ज आजी पन सोड़े ने इस बिल्डिंग की खासित बताते हुए कहा कि देहदून हवाई अड़े पर आने वाले लोगों को पता चलेगा कि वाकई देव भूमी का यह एपोर्ट पूरे देश के एएपोर्ट में सबसे खास और बहत खुप सूरत है प्रजेक्ट इस बिल्डिंग बनके तयार हुई है वो समस्त क्वालिटी के मानक और सेफटी के मानक को रखते हुए बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्डिंग निकली लिए और वी कमिटेड़ एस एक कंपनी तो दिलिवर सच कांड और प्रोजेक्ट और क्वालिटी प्रोड़क्ट तो देवाइन प्लाइन कस्टमर और बेसिकली इस बिल्डिंग का यह कह सकते हैं इस इंटलिजेंस अब यह पसाड सिस्टम अगर आप देख सकते हैं तो इस बन आप दवेस्ट पसाड सिस्टम डवलब दिन इंडिया पीछे मेरे पीछे आप जो देख रहे हैं यह एक आट वर्क का फॉर्म है जिसमें आप देखें कि उत्तराखंड की संस्कृती को कितनी खुपसुरत तरी आया गया है और यहां आगे आप स्पोर्स जो होते हैं विंटर उनको भी दर्शा गया है तो यह एक एक कोशिश रही है हम लोगों की तरफ से जो हमको दिया गया था उसको सौ परतिसत बना के प्रतूस करने का और लगभल लगभल यह एरपोट आपके आप देख रहे हैं क पुरी तरह से तैयार है गुकम यहां क्योंकि उत्राखंड हमारा जो है फोर फाइव अगरे फाइव में पड़ता है तो यहां जो डिजाइन किया गया है वो समस्त मानकों को लेके किया गया इंक्लूंडिंग आप देख रहे हैं जो फसाड सिस्टम है इसमें भी सारे मानक जो है बुकम परोधी और जो एर प्रेशर्स वाटर लिके जैसी सारे टेस्ट किये गए और सक्सेस्फूली पास्ट सिस्टम है इसके अलावा आप बिल्डिंग का वेंटिलेशन सिस्टम आप देख रहे हैं आप देखेंगे कि यहां डेलाइट सिस्टम जो है बिल्डिंग का इतना अच्छा किया है कि दिन में भी यहां पर रॉष्णी की लाइट लगाने के जबती है तो काफी लाइट का जो है कंसर्वेशन कंसेप्ट और क्योंकि यह गरिया रेटेट फोर्ट बिल्डिंग भी है तो सारे माना के इन्वार्मेंट और सेफ्टी और हेल्प रेट